Good morning everyone, हम देखते हमारा next lecture, lecture number 22, जो अपनी unit 6 है, वो sewage characteristics तो last unit में हमने क्या चीज बढ़ा था हमने last unit में sewage की कुछ characteristics पढ़ी थे है, COD हुआ, BOD हुआ तो BOD के बारे हमने थोड़ा बहुर डिसक्सान किया था कि BOD एक्चल में है क्या Biochemical Oxygen Demand मतलब जो हमारे Organic Matter मौझूद है Seavage के अंदर उस Organic Matter को Decompose करने के लिए Oxidize करने के लिए मतलब खतम करने के लिए कितनी Oxygen चाहिए किलर है कि नी अब वो जो Oxygen उसको चाहिए न तो वो हम दो तरह से Provide कराते हैं या तो हम Chemical डाल के या फिर Naturally अगर आप Chemical डाल के Provide करा रहे हो फिर आपने देखा कितनी Oxygen Demand है मतलब किस चीज़ की Seavage की Oxygen Demand है Organic Matter को खतम करने के लिए तो वो जो Demand थी हो कहलाए कि Chemical Oxygen Demand और अगर आप Naturally प्रोवाइड करा रहे हो फिर आप देखे रहे हो कितनी Oxygen उसको चाहिए Organic Matter को Decompose करने के लिए तो वो जो Demand है हमारी कौन सी कहलाएगी Bio Chemical Oxygen Demand और Bio Chemical Oxygen Demand के अंदर केवल और केवल जो हमारा Bio Degradable Organic Matter होता है वो ही Remove होता है वो ही Decompose होता है या कहा जाए वो ही Oxidized होता है इसके लावा Non-Bio Degradable Organic Matter रिमूब नहीं होता है इतना सामने पड़ा था अब बात आती है BOD को अपन किस तरह से निकालते हैं तो इसके दो तरीके एक तो Practical Method एक दूसरा Theoretical Method अब देखो भाईया जो रटते हैं या जिन्होंने केवल बुक्स में से रट करके कुछ चीज़ा समझ ली है उनके लिए तो BOD बहुत आसान चीज़ है और जो Higher Studies कर रहे हैं अच्छे उनको Questions लगाने हैं उसके लिए जो Concepts बहुत ही ज़्यादा Deep Concept है BOD का बहुत ही कम लोग होते हैं जो इसे समझ पाते हैं तो अपने इसको समझेंगे तसली से कि BOD एक्च्वल में है क्या और किस तरह से अपने इसको निकालते हैं जिनकों केवल यह कि यहां BOD, Biochemical Oxygen Demand यह यह Question बनते हैं याद कर लिए रट लिया बात खतम देखो उनके लिए तो बिल्कुल इजी है वह सिंपल सी चीजे मैं भी आपको बदा सकता हूं दो चार आइटम उसे लेकिन अपन को यह समझे ना है कि Biochemical Oxygen Demand एक्च्वल में कैसे कल्कुलिट करते हैं क्या होती है थोड़ा तो मैंने आपको बता दिया फर्दर अपन देखते हैं अपन कैसे निकालेंगे इसको Biochemical Oxygen Demand को पहला में अपन देखते हैं वह अपना कौनसा प्रेक्टिकल में इस में अपन क्या करते हैं दो मेरे पास एक तो है यह सेंपल कौनसा सीवे सेंपल सेकंड के थर्ड के अंदर कि भाई जो डिजॉल औक कितनी घुली हुई होती है वह हमको सब कुछ मालू है तो भाई जो यह इसके अंदर पानी के अंदर Oxygen घुली हुई है यह हमारा सीवे जैज इसके अंदर Organic Matter है Organic Matter को Oxygen चाहिए हमने दोनों को मिला दिया मिला करके एक सिंगल सेंपल बन गया यह था हमारा Initial Diluted Sample तो यह था X ML यह Y ML दोनों को मिला दिया क्या हो गया X प्लस Y यह मालो 50 था यह 100 था टोटल 500 होगा कि नहीं होगा तो यह था हमारा CV सेंपल X ML Initial Test Sample और यह क्या है Pure Irritated Sample वो है Y ML दोनों को मिला दिया Initial Diluted Sample Initial Diluted Sample इसका मतलब क्या है भया यह है Initial Test Sample जो हमने Test Sample लिया था यह दोनों को मिला दिया तो जो मिसरन बना है वो है हमारा यह Initial Diluted Sample कितना है यह X प्लस Y ML किले रहे के नहीं इसके अंदर कुछ नो कुछ Oxygen घुली हुई होगी हमने जैसी दोनों को Mix किया Mix करती है हमने इसके दियो को निकाल लिया Wingler Method के दो आरा हमने Dissol Oxygen को निकाल लिया कि इसके दर दियो डिजॉल ऑक्सिजिन वो है कितनी 10 mg पर लिटर 20 mg पर लिटर वो इसको यूज करेगा खाएगा खाएगा तो फिर ओक्सिजन खतम होगी तो हमने इस सेंपल को रख दिया यहां पर हमने इस सेंपल को रख दिया तो उस सेंपल को हमने 5 दिन के लिए 5 डेज के लिए और कितने डिग्री सेंटिग्रेट पर 20 degree centigrade पर हमने रख दिया उस sample को फिर हम 5 दिन बाद चेक कर रहे हैं उसकंदर क्या dissolve oxygen तो क्या sample की volume change हुई क्या नहीं वही रहा एक्स प्लस वाई एमल लेकिन change क्या हुई जो इसकंदर इसके आधार पर ही अपन निकालते हैं वाई BOD कितनी oxygen उसने यूज करी तो आप देख सकते हो कितनी मिली ग्राम पर लेकितनी यूज कर लिए अठारा तो अठार को हम डाइकली ऐसे डिनोट नहीं कर सकते हम हम किसके रूप में volume के रूप में डिनोट करेंगे तो initial volume कितनी है इसकी x plus y ml और test sample कितना था अपना x ml तो यह जो factor है ना इसको बोलते हैं अपन क्या इस रेशो को अपन क्या बोलते हैं dilution factor क्या होता यह diluted sample यह जो था हमारा upon में initial test sample इन नोनगा जो ratio है वो हमारा dilution factor कहलाता है और oxygen consumed यह मैं आपको बता चुका हूं कैसे निकालेंगे पहले तो इतनी थी oxygen do का मतलब है dissolve oxygen और बाद में रह गए इतनी तो खतम कितनी हुई v1-v2 तो oxygen consumed into में dilution factor करोगे आप तो आपकी क्या जाएगी BOD कितने दिन की आगी पांस दिन में इतनी BOD है वाला पांस दिन में oxygen demand इतनी है BOD का मतलब यह तो है पांस दिन की oxygen demand कितनी है इतनी कितने degree centigrade पर भी depend करती है temperature अगर आप बढ़ा दोगे तो micro-organized activity दस गुना बढ़ जाती है ठीक है 10 degree centigrade करने पर दो गुना बढ़ जाती है आपने पढ़ा था पहली unit number 3 के अंदर biological parameters के अंदर देगा था तो temperature बढ़ेगा activity बढ़ेगी तो जल्दी कंजिम हो जाएगी बहुत जल्दी खतम हो जाएगी temperature कम होगा तो लेट खतम होगी oxygen हमारी तो यह जो demand थी यह दोना चीजों को दसाना जरूरी है और पांच दिन और 20 degree centigrade हमारा standard है यह आपको याद रखना है ठीक है यह सब कुछ में note में लिखा दूँगा अभी note करने कोई जरूरत नहीं है यही अपनी काम की चीज़ा है इस तरह से हमने जो निकाली है oxygen करने के लिए पांस दिन के लिए इतनी जो भी value आएगी यहां से निकल करके कि पांस दिन के लिए इतनी oxygen चाहिए हमारे और्गनिमेटर को decompose करने के लिए या कहा जाए ऑक्सिडाइज करने के लिए या कहा जाए डी ऑक्सिजिनेट करने के लिए मतलब उस में से सब कुछ खतम करने के लिए और अर्गनिमेटर को अपने को इतनी चाहिए वह demand ही तो जो चाहिए वह demand ही तो BOD गलाती हे हमारी यह थी हमारी BOD जो कार्वने प्रेज़ेंट कार्व और हां एक चीज और पने important कि जो मैंने देखा था जो अपनी BOD कर थी उसमें दो इस्टेज ती एक तो carbonacias दूजरी काँ ती nitrogenous तो जो carbonaceous है न वो जादा दिन तक तो अपन सबसे जादा जो maximum oxygen कौन ही उस करता है carbonaceous matter ही use करता है for example organometer माली जे 100 है 100 में से 80 जो है 90% तो वो ही अपना carbonaceous वो ही use करेगा organometer तो अपन जो है carbonaceous demand ही निकालते हैं मतलब जो BOD निकली है न यह oxygen जितनी भी demand आएगी यह किस चीज के लिए आएगी कि इतनी oxygen चाहिए carbonaceous matter को खतम करने लिए कि 5 दिन के लिए carbonaceous matter को इतनी oxygen चाहिए के लिए तो carbonaceous matter की ही demand निकालते हैं तो हमेशा BOD किसकी निकाल जाती है nitrogenous यह carbonaceous carbonaceous और कौनसी स्टेज के लाती हो हमारी first stage BOD ठीक है ना वही लिखा है हमने सीवेज में present carbonaceous matter harmful होता है और mainly यही oxygen को utilize करता है अते practically first stage BOD ही ग्यात की जाती है और इसमें भी अपन क्या करते हैं केवल पांच दिन की ग्यात करते हैं पांच दिन में कंजीम होई oxygen को ग्यात किया जाता है क्यों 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 कि वहिया अगर आप इसकी total देखो अपने पास यह अपने पास sample है मान लीजिए यह मेरे पास sample है इसमें इतना organic matter है अब मैं इसको oxygen देता दा ढ़ने जारा है यह matter खतम होते जारा है इतना बज़ गया देता जारहों इसको इतना बज़ गया इतना बज़ गया अब यह finally ultimately इसको कितनी oxygen चाहिए वो ग्यात करने के लिए complete organic matter खतम होना जरूरी और ये कब होता है बहुत दिनों बाद बहुत दिनों बाद मतलब उसके लिए हम को चाहिए गए 500-200 दिन तो हम इतने से सेंपल का डेड़-200 दिन तक आप इंतजार कर सकते हो क्या नहीं कर सकते इसलिए अगर आपन इसी का हमने देखा कि 5 दिन की मैंने निकाली कि वह पांस दिन में कितना मेंटर कंजीम हो जाएगा तो मैंने 5 दिन की BOD निकाली तो और मैंने एक बार स्टार्ट में टेस्ट किया भी और मैं कि निकाल के देख ली जो मेरी बीओडी निकल के आई थी जो कम्प्लीट मेंटर को हाटाने के लिए वह कितने दुनों में आय थी मालू कितने दुनों में आय थी तो उस BOD का जब मेरे 5 दिन की निकाली तो ultimate BOD मालेजी इसे हमारी कितनी थी 100 मिलीघ्राम पर लीटर निकली ह जो कितने दिनों पता हुआ थी, ये जो result अपना को कितने दिनों पता चलाता, 100 days में, और 5 दिन की जो BOD निकली थी मेरी, वो कितनी आई, 68 mg पर लीटर, इसका मतलब क्या है, इसका मोटा मोटा मतलब ये है, कि 5 दिन की जो हमारी BOD है, वो ultimate BOD का कितना पर्षेंट दरसाती 68% दरसाती है तो मैं 5 दिन की निकालूँगा ना मैं क्यों इतने दिन इंतजार करूँगा क्लिर है के नी इसलिए केवल BOD भी कितने दिनों की गयाद कि जाते है केवल 5 दिन की कितने दिन की पास पर नी देखिए वह यह अपना इनीशे सेंपल यह अपना प्योर एंटेटिड्स एंपल और यह अपना इनशेल डियलुट्ड्र चैपल है किया जाता है इस तरह सब्सक्राइब खहुता है अगर मैं बात करता हूं ज्याद कि तो फिर्टिकली को समुझना थोड़ा सा कथिन ondan है इस पर बात कि मैं करवा भी दूंगा एक दो कुशन आपको ठीकल भी ओडी की बात अगर अपन करते हैं तो ठीकल भी ओडी क्या होती है देखो तसली समझना इस चीज को कि हमारे पास कोई मान लीजिए यह मेरे पास टैसेंपल है ठीक यह टैसेंपल इसमें इतना सीवेज भरा हुआ है इ इतने औरगनिक मैटर को डीकंपोज करने के लिए अपन को क्या चाहिए ऑक्सिजन तो हमारी जो एप्रोस थी वो क्या बताती है हमने इसके अंदर ऑक्सिजन देते गए और हम इसके अंदर जो मैटर बच रहा था वो हम दोनों चीज़ों को ग्याद करते हैं हमने इतनी ऑक 500 बिलीग्राम पर दे जो भी उसकी रेट आएगी तो मैंने क्या किया इस से मैंने ऑब्जर्व क्या किया इस तरह का ग्राफ बना इस ग्राफ से मैंने क्या उब्जर्व किया कि टी समय बाद टी समय कुछ भी हो सकता है एक दिन दो दिन एक घंटे दो घंटे टी समय बाद जितना इसमें organic matter present है, BOD की rate उसी पर निर्भर करती है directly. नहीं समझे भी आप? कि BOD की जो rate है मतलब oxygen की जो demand है ना, उसकी जो दर है, मतलब किस दर से oxygen भेजनी है अपन को? बहुत जल्दी भेजनी है, बहुत तेजी से भेजनी है, दस मिली ग्राम पर लेटर, बीस मिली ग्राम या फिर कम है उसकी rate. तो जो दर है ना, oxygen की दर, जो अपन भेज रहे हैं, वो किसके proportional है? जितना इसमें organic matter present है, T समय बाद. जैसे कि मैं आज अगर करता हूँ इसको शुरूँ, और आज इसके अंदर इतना सारा organic matter है, मतलब जादा है, तो इसकी जो BOD rate है ना, वो भी जादा होगी. यह मैंने आज से सुरूँ किया था, अब अगर मैं देखता हूँ इसको दो दिन बाद की अगर मैं बात करता हूँ, तो दो दिन बाद क्या होगा? अगर मैंटर कम होगा, कम होगा तो इतना बच गया, तो अब जो दो दिन बाद इसकी जो rate है, वो क्या हो जाएगी? oxygen की जो demand की जो rate है, वो कम हो जाएगी. क्यों? क्योंकि जितना बचरा है ना, उस पर निर्भर करता है अपनों ध्याना. तो अब की बाद पहले जादा बचरा था, तो रेट जादा थी, कम बचरा है, तो कम बचरा है, और कम बचरा है, तो और भी कम rate है, तो BOD की rate किस पर निर्भर करती है भाइया? जितना बचरा है न, organahu matter, उस पर depend करती है. तो धीरे धीरे जैसे जैसे time spent होता जाएगा BOD की rate धीरे धीरे कम होती चली जाएगी मतलब पहरे दिन तो BOD जादा, दूसरे दिन BOD कम, तीसरे दिन और कम, चौतरे दिन और कम अगर मैं जोड़ता तला जाँ तो BOD बढ़ रही है जैसे कि पहले दिन मालो 10 mg per liter, दूसरे दिन 9, तीसरे दिन 8 लेकिन मैं कहूं हो वही तीन दिन की BOD कितनी है तो 10 प्लस 9 प्लस 8 कितनी होगी 27, किलर है कहा नहीं, तो cumulative तो BOD बढ़ रही है oxygen demand जादा ही हो रही है, लेकिन per day की जो rate है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है क्यों, क्योंकि organic matter, यह देखो न आप per day की, यह start में 0 day था, तो इतना organic matter था दूसरे दिन फिर कम, और कम, और कम, और कम, फिर खातम हो जाएगा इस तरह से, यह उती जो L T है न, अपना L T, L T का मतलब क्या है, यह amount of organic matter present at time T, T time पर जो present है दो दिन बाद देखा, इतना बचा हुआ है matter, उसी को अपन L T से denote कर रहे है एक्चवर में L T है क्या, organic matter है, लेकिन अपन रिप्रेजेंट कैसे कर रहे हैं इसको oxygen के रूप में, मतलब 2 kg और गनी मेटर को 4 kg चाहिए तो 4 kg से denote कर रहे हैं अपन oxygen के दवारा और गनी मेटर को रिप्रेजेंटर नहीं कर रहे हैं अपन की 2 kg और गनी मेटर है, नहीं, 4 kg और गनी मेटर को ही कर रहे हैं लेकिन किसकी टर्म में, oxygen के रूप में, किलर है के नी, तो भाईया जितना अब आप इसको कैस समझोगे, मालो, जैसे आपने देखा होगा, अपन कह होता है, कुछ होता है, तो अपन क्या करते हैं, भई की गरिवों की सेवा कर देते हैं, तो आप जाते हो, जाकर कि ये, आपने क्या किया, बिस्किट के पैके लेगे खूप सारे, और आपने उनको देना शुरू किया, तो आपके चारों तरफ लोग बाग इखटे हो गए, और आपने देना शुरू किया, तो जितने जादा लोग थे, आपके पास बिस्किट्स बहुत सारे हैं, वो है ऑक्सिजन, लोग बाग क्या है, और गनिक मेटर, एक्जामपल तर राइबस, ठीक है, समझेने के लिए, तो उस टाइम वो जादा थे, तो क्या है, रेट बहु क्या हो गए भई, कम हो गई, अब आप भई, पहले एक मिनट में 60 बिस्कुट दे रहे थे, अब आप एक मिनट में केवल 10 दे पा रहे हो, दो गंटे बाद आपकी रेट और भई, कोई है क्या बिस्कुट लेने वाला, कोई बस तो नहीं गया, आप ढून ढून करके दे रह इस बिस्कुट देने की दर कम हुई है, लेकिन टोटल बिस्कुट की संक्या वो कमने हुई, 60 प्लस 50 प्लस 40, यह आपका डेड़ सो, यह आपका बढ़ता चला गया, तो अपने इसको theoretically इस concept के आधार पे कैसे निकालते हैं, कि भई, first stage BOD की कर्व है यह अपना, जो मैं आप को बताया, यह कर्व अपन को क्या बताती है, कि rate of BOD, या कहा जाए rate of deoxygenation, या कहा जाए rate of decomposition, एक ही बात है भई है कि oxygen कितनी चाहिए, उसकी दर किसके समानपाती होती है, amount of organic matter present at time T, T समय पर जो organic matter बचा हुआ है, उसके समानपाती होती है, अगर organic matter कम बचा हुआ है, तो कम होगी, जादा बचा हुआ है, तो जादा होगी, यही तो statement है, जो हमने इस वाली कर्व से समझा, और इस statement के आधार पे हमने क्या लिख दिया, mathematically, DLT upon DT is directly proportional to LT, DLT का मतलब, वही LT तो क्या है, LT तो है अपना क्या, organic matter है, in terms of oxygen, oxygen की रूप में organic matter है, LT, तो organic matter जतना जाद होगा, इसके गटने की दर, दर का मतलब क्या rate लग जागे नीचे, DLT upon DT, तो जो इसकी rate है, वह किसके समानपाती होगी, और इमेंटर के, और इमेंटर के खतम होने की दर, और इमेंटर के ही समानपाती होती है, जतना जादा बचेए का उतना जादा rate होगी, DLT upon DT तो derivation होता है अपर उसके जरूत नहीं अपर को करने की objective के अंदर, तो इसको solve करने पर अपना final formula क्या आता है, यह, YT is equals to L into 1 minus 10 is to power minus KD dot T, सबसे important equation है, लेकिन यह के वल, gate ES के लिए ज़्यादा important है, वैसे नहीं है, तो देखो, इस equation के अंदर क्या क्या चीज़े हैं, Organic Matter की मात्रा है, L का मतलब, लेकिन किस के रूप में? Oxygen के रूप में, अगर 10 ग्राम है और उसके लिए Oxygen लग रहे हैं 20 ग्राम, तो बिस ग्राम बोलूँगा, उसको 10 ग्राम नहीं बोलूँगा, कि 20 ग्राम oxygen है, L, T का मतलब क्या है? L, T का मतलब क्या है? यह तो है initial, L का म समय पर जो था ये था एल और टी समय पर कितना है लटी मतलब मालिचे स्टार्ट में जो वो था हमारा और शूंगर में तो कितना बचा मेरे पास तो बचा मेरे पास साथ ग्राम बचा तो खतम कितना हो गया 40 तो ये तो है हमारा 100 ग्राम ठीक है दो गंटे बाद कितना बचा 60 वो है LT खतम कितना हो गया वो हो गया 40 वो है YT तो YT का मतलब क्या है T सब्वे में खतम हुए अरगन्मेटर की मातरा के लिए रहेखे लिए के का मतलब किया है भहि के क्या होता है के दी ऑक्सिजिशनेशन कॉंस्टेंट होता है किस आधार पे जो लॉग का बेस होता है लॉग बेस E और इसलॉग क्योंकि इसकी value जो मैं लिखाँगा न के की value वो इबेस के आधार पर ही values न साथ सारी इसलिए मैंने लिख दिया आई है कि के क्या है deoxygenation constant है किस के आधार पर एक क्या अधार पर और ये क्या होता है अपना किन चीज़ों पर निर्वा करता है एक तो type of organic matter present करता है organic matter कैसा है अगर उसकी जटल सनचना है तो तोड़ने में oxygen जो है ज्यादा लगेगी तो के की value क्या हो जाएगी ज्यादा हो जाएगी और अगर इसकी सनचना सरल है तो जो के की value है सरचना पर डिपेंड करती है कि सनचना जो है हमारे और ही मेंटर की कैसे जटिल है cellulose का बना हुआ है glucose किस चीज़ का है या फिर क्या है सिंपल है उस पर डिपेंड करता है temperature पर भी डिपेंड करता है तो क्या होगा वह सब कुछ अपन देखेंगे तो के की value इन दोनों चीज़ों बंडर बगरती है और temperature पर भी उसको मैं उता चालते हैं यह formula के डालप हुआ कि जो जितना matter अपना लगे बचा हुआ टी समय बाद उतनी ही उसकी रेट होती ज्यादा बचा हुआ उतनी ज्यादा रेट होगी इस तरह से पर निकालते हैं अपने डी ऑक्सिद्ट के बारे बात करेंगे तो जल्दी उसको तोड़ देगा ऑक्सिजन जल्दी कंज्यूम करेंगे है तो जल्दी उसको तोड़ देगा ऑक्सिजन जल्दी कंज्यूम करेंगा और अगर कॉंप्लेक्स है जटिल है तो उसको इजी ली से नहीं तोड़ सकता तो केकी रेट घट जाएगी तो केकी रेट कब बढ़ेगी जब वो सिंपल होगा और सिंपल कौन से जैसे अपना ग्लूकोस हुआ सेल्यूलियोस हुआ यह सब सिंपल है सुगर हुआ ठीक है ना तो जैसे टेमपेज गटने पर के बढ़ता है वे टेमपेज बढ़ने पर के बढ़ता है यह गटने पर गटता है बढ़ने पर बढ़ता है सिंपल और मेंटर प्रजेंट होने पर केडी की रेट इंक्रीज होती है और कॉंपलेक्स complex जैसे phenol और simple organometer अगर मैं आपको बता हूँ simple कौन सा होता है जैसे अपने sugar हुआ glucose यह होते है simple KD को अपन किस पर ग्याद करते हैं generally 20 degree centigrade पर ही ग्याद किया जाता है क्योंकि 20 degree centigrade पर यह अपन BOD निकालते हैं लेकिन अगर आप KD को KD बोलो चाहिए K बोलो एक ही बात है D oxygenation constant ठीक है न तो अगर आप इसको 20 degree के लावा किसी और temperature पर ग्याद करना चाते हो न तो आप कैसे ग्याद करोगे इस formula के द्वारा KD T degree centigrade मतलब आप 27 पर निकालना चाहरे हो KD 27 है जाएगा क्या होगा बराबर KD 20 degree centigrade 20 degree centigrade की जो value fix रहती है हमारी into में 1.047 की whole power T minus 20 यहाँ पर T क्या है temperature आप 27 पर निकाल रहे हो 27 minus 20 मतलब power कितनी आजाएगी 7 तो KD 20 की value पुट करो into 1.047 की whole power 7 कर दोगे तो जो भी value आएगी वो KD 27 degrees centigrade की value आएगी इस तरह से अपन निकालते हैं यह formula आप से पूसकता है KD किसी अने temperature पर KD को गयाद करने के लिए अपन कैसे गयाद करेंगे इस तरह से गयाद करेंगे और मैंने जो इसके जितने भी important note है सारे सारे मैंने उतार दी है यह सारे note आप अच्छे से याद कर लेना इन पर question बनता है और आपको मिलेगा भी इन सब को आप अच्छे से याद कर लेना ठीक है रहा अपना जो note नमर बने वो क्या है KD 20 degree centigrade की जो value होती है लगबख कितनी होती है 0.05 से 0.20 पर day इसकी जो unit होती है वो क्या होती है अपनी पर day होती है और अधर अगर आपसे पानी के बारे पूछ रहा है इसकी वेल्यू कितनी होती है municipal sewage के लिए कितनी होती है surface water के लिए कितनी होती है treated sewage effluent sewage को treat करने के बाद जो बचा हुआ पानी है उसके लिए कितनी होगी तो tap water के लिए सबसे कम होगी क्योंकि उसके नदर organometer उतना ही कम होगा तो कम oxygen consume होगी इसलिए उसकी value कम होगी municipal sea wage में सबसे ज़्यादा होगी उसके नदर organometer ज़्यादा होता है तो आपको इसके नदर जो important है tap water की है एक तो और एक municipal की कितनी होती है less than 0.05 per day यह होती है 0.05 से 0.10 per day 0.10 से 0.15 per day यह वाला note इतना important यह second पहला वाला important था तीसरा यह सारे important है BOD 520 degree centigrade कैसे पढ़ेंगे 5 दिन की BOD है 20 degree centigrade पर कितनी होती है 68% होती है BOD ultimate जो ultimate या final ultimate का मतलब क्या side में लिख देता हूँ है ultimate का मतलब है वह या final जो final BOD है टोटल कितनी होती है उसको बोलते ultimate BOD उसका कितना परसेंट होती है 5 दिन की 800 परसेंट और 10 दिन की BOD 10 दस दिन की BOD ultimate का कितना होती है 90% ठीक है ना और BOD 5 जो है 20 degree centigrade of drinking water पीने वाले पाने की BOD 5 कितनी होनी चाहिए खुछ भी नहीं होनी चाहिए भाया बिल्कुल नहीं चाहिए तो drinking water कितनी होनी चाहिए eight BOD must be zero municipal की कितनी होती है बाई 100 से 500 फीमिलिगराम पर लिटर होती है BOD 5 20 degree centigrade पर जो human अपन जो निकालते है ना पर capita per day एक आदमी के दौरा जितना पानी waste हो रहा है उसकी हम जो BOD निकालते हैं कितनी लेते हैं अपन 80 gram per capita per day अपन लेते हैं ये वाला note भी अपना important है note number 7 कितनी होती 80 gram per capita per day ठीक है ना तो ये थी अपनी BOD से related साथ सारी बाते हैं अब बात आती है BOD से related अपने questions कैसे पूछे जा सकते हैं एक दो question अपन करके देखते हैं तो question number first तो अपना ये है ये कह रहा है बही है 20 ml 20 ml का अपना waste water है waste water है sample है was diluted to 300 ml इसको dilute कर दिया गया 300 ml में मतलब ये अपने पास 20 ml था मिला दिया मिला करके अब ये क्या हो चुका है मिलने के बाद में वो हो चुका है 300 ml आप ये नहीं समझेंगे कि 20 को 300 में मिलाया है तो 320 नहीं diluted to diluted to मतलब इतना उसको dilute कर दिया है कितना 300 तो 20 का आपने क्या बना दिया 300 बना दिया सीधा सीधा तो यह था अपना इनिशियल डाइलूटेड सेंपल यह था अपना टेश्ट सेंपल ठीक है इफ डिजॉर्ड ऑक्सिजन एड बिगनिंग वास 30 मिली ग्राम पर इस टार्ट में कितनी थी 30 मिली ग्राम पर लीटर अट-थाइड येटिघा उप ग्रण बिदल बाद करने के बादा बच्ची उसमें पांच इस टार्टम किती हुए पचिस मिली ग्राम पर लीटर कंई अबनियुक्ई क्या रहा है देन बॉड प्रिदोड़ फाइव निकालो कैसे निकालेंगे practical या फिर theoretical practical approach का यूज करेंगे क्यों तो कि इसने अपनको dissolve oxygen को दे रखा है तो अपनको पता है कैसे निकालेंगे consume oxygen into dilution factor बस इन दोनों को multiply कर देंगे consume oxygen कितनी है 30 थी 5 रह गई कितनी consume हुई 25 dilution factor कैसे निकालेंगे initial diluted sample कितना था अपन में test sample मतलब 300 बटे 20 ऐसे निकालेंगे dilution factor गुणा कर देते हैं तो देखिए भई consume dissolve oxygen into dilution factor consumed कैसे निकालते है initial dissolve oxygen minus final diluted factor diluted sample upon में test sample तो initial 30 थी बची 5 तो कितनी consume होगे 25 25 गुणा में 300 बटे 20 करोगे तो कितना आएगा अपना 25 गुणा में 15 गरोगे 375 बटे 1 ग्राम पर लीटर simply ऐसे question पूछे जाते हैं तो आप अच्छे से इनको याद करना यही question आप से पूछा जाएगा इस तरीके का मतलब और एक और type है इसी से related वो क्या है इस question में छोटा सा change है उसने क्या वो दिया 4% diluted sample was incubated at 20 degree centigrade 4-5 days 4% diluted sample है 4% है अब 4% diluted sample का मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि 100 ml अगर total diluted sample था उसमें कितना मिलाया है अपने test sample 4 तब जाके क्या बनाया हमारा 4% 100 में 4 मिलाया इसका मतलब यह है total कितना था 100 था 100 में से 4 क्या था initial यह होता है हमारा यह अपना इसन क्या बोला है 4% diluted sample इसका मतलब क्या है 100 बटे 4 5% 100 बटे 5 इसका मतलब क्या है तो भाईया यह कह रहा है its initial and final dissolved oxygen was measured as initial कितनी थी 20 final कितनी थी 5 तो calculate BOD5 कैसे निकालेंगे consume into my dilution factor तो initial कितनी यह बताओ initial है 20 final कितनी है 5 dilution factor यहाँ पर बस जो गड़बड़ी है वो dilution factor की अपन कैसे निकालें तो मैंने आपको बताए यहाँ पर दे तो रखा नहीं dilution factor की initial इतना है test sample final dilution factor diluted जो sample है वो इतना है वो नहीं दे रखा उसने percentage में तो मैंने आपको बताया क्या होता है सो बटे चार चार परशंड का मतलब क्या है सो में से चार तो है अपना test sample बाकी total diluted कि इतना है सो पांच बोलता तो सो बटे पांच करते थे निकाल दो भी पंदरा गुणा में पच्चीस कितना है 375 mg पर लीटर देखो आंसर दोनों से सेम आ रहे है लेकिन चीज़ां दोनों अलग-अलग है यहाँ पर बुला उसने percentage में वहाँ पर बुला था उसने complete value ले करके क्लिए रहे के नहीं दो ही प्रकार question बनते है BOD पर बाकी जो उस theoretical portion से जो बनते हैं questions वो बनते है higher level पर numerical बाकी आप से पूछ सकता है कौन से बारे में कुछ भी ठीक है ना अब भया एक चीज़ है जो हमारी BOD COD से related है वो होता है BOD by COD का ratio तो पहली बात तो एक अपन discuss कर चुके है कि BOD कम होती है COD जादा होती है TOD उससे भी जादा होती है चाहें तो आप एक काम कीजिए इसको आप यहीं पर लिख देना note के रूप में इसके नीचे लिख देना है मेरे पास तो space नहीं है TOD is greater than COD is greater than BOD इसके नीचे लिख देना note के रूप में दोनों को BOD के वल बायोडिडेबल अब देखो अगर आपसे बोलता है BOD by COD का रेशो उसने दे दिया 0 कि कि किसी test sample के लिए BOD और COD का रेशो 0 है तो उसका मतलब क्या है कि उसमें जो औरगनिक मेटर है वो पूरा का पूरा बायोडिडेबल है पूरा पूरा नोन बायो है या है ही नहीं तो आप सोचो BOD और COD का रेशो कब 0 होगा तो BOD तो बताता है हमारा किसको नोन बायो को COD बताता है नोन बायो प्लस बायो BOD बताता है केवल बायो डेडेबल COD बताता है बायो डेडेडेबल प्लस नॉन बायो डिगेडेबल तो BOD और COD का रेशो पूछ रहा है तो ये रेशो जीरो कब होगा बताओ जब उपर वाली चीज जीरो हो जीरों किसी का भाग देंगे मालों पांच आरी वैल्यू नीचे तो जीरो आएगा कि नहीं आएगा उपर वाली चीज जीरो का मतलब बायो डिगेडेबल जीरो तो ये भी तो जीरो होगा नॉन बायो डिगेडेबल तो उस वाले ओर्गेनिक मेटर में केवल क्या प्रेजेंट है नॉन बायो डिगेडेबल ओर्गेनिक मेटर उसमें क्या प्रेजेंट है भाई Only Non-Bio Degradable Orgivator कौन सा होगा उसमें केवल और केवल NBD है BD नहीं है तब ही तो ये ratio क्या आ रहा है 0 आ रहा है पहली चीज़ तो ये के लिए रहे भाई ठीक अब देखो अब मैं कहूं कि ये ratio 1 एक कब आएगा एक तब आएगा जब उपर की value नीचे की value सेम हो उपर और नीचे की value सेम कब होगी जब ये नहीं हो ये 0 हो तो इसका मतलब क्या है उसमें केवल क्या है Biodegredable तो इसका ratio 1 आ रहा है उसका मतलब क्या है Only Biodegredable Automatometer Module ठीक है तीसरा क्या कह रहा है कि इसका ratio अनंत अनंत कब आएगा इन दोनों का ratio जब इसमें 0 का भाग जाए किसी चीज में 0 का तो नीचे की value 0 कर दो आप मतलब ये भी 0 और ये भी 0 भाई अगर आप ये 0 कर दोगे तो ये तो automatically 0 होगा के नहीं होगा तो इसका मतलब क्या है कि ऐसा केस पॉसिबल ही नहीं है कि भाई इसका ratio अनंत आ जाए इसका ratio कभी अनंत नहीं आ सकता मतलब can't possible क्यों नहीं है मैं आपको बता चुका हूँ अनंत कब आएगा जब 0 में किसी चीज में 0 का भाग जाए और आप इस नीचे वाल टरम को 0 करोगे इसका मतलब BD 0 हो चुका है तो अनंत ratio कभी आएगा अब देखो इसमें आपको याद क्या रखना है उल्टा भी पूछ सकता है मैंने जो लिखवाया है BOD by COD लिखवाया अगर कोशन में आ गया कि COD by BOD का ratio 0 है वो ध्यान से पढ़ना COD by BOD है या फिर BOD by COD है यह अपनी जो यूनिट थी यह अपनी BOD से लिटेड थी अभी अभी इसके दो तीन तीन चार अपने जो टॉपिक है शोट शोटे से वो रह रहे हैं उसको पर नेक्स निट में कवर करेंगे अभी फिलाल आप इसको उतार लीजिए मैं side मों हो जाता हूँ ठीक है तो आप इसको उतारे हैं तसलिए से तो आज के लिटना काफी है Next lecture में पनेशी निट को complete करेंगे आज के लिटना काफी है Thank you so much